समस्कार मैं हूँ अभिलाद रिक्षित और आप देख रहे हैं अंटी करप्सन निउस अंड ब्यूज सुमेरपुर विकास खंड में मासूम बच्चों के साथ बेरहमी बरासुलू आप देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट और साथ दी चैनल को सब्सक्राइब करिए तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें सुमेरपुर विकास खंड में संचालित विद्यालों में चलाया जा रहा है वहनों में उद्मानक वही निस्तर प्रबच्चों को भूसे की तरह भर कर ढोया जा रहा है आईभाव को की शिकायतों का भे संग्यान विद्याले प्रबंदन नहीं लेता और मनमानी फीज भी प्रतिमा वसूल रहा है वहीं जिम्मदार अधिकारी भी मौन सादे हुए किसी बड़ी घटना का इंतजार कर रहा है कईन कई बच्चों की जान के साथ में खिलवाड किया जा रहा है आप देखना ये है कि पिस्थानी साशन और प्रसाशन कब जागता है और विद्याले के प्रबंदन समिति की नीन को कब जगाता है श्रवन कुमार यादो की ये रिपोर्ट एंटी करॉप्शन नीज और विद्यान सभा के धानी खेडा गाओं के दुकंदालों ने किया स्थी एस्टी आइक्ट का विरोध उन्नाओ जन्पत के विद्यान सभा चेत्र भगवन नगर के पास इस्थी धानी खेडा गाओं में स्थी एस्टी एक्ट में संसोधित कानून जो केंसरकार द्वारा लागुत किया गया है उसका विरोध किया गया जिसमें दानी खेडा चोराहे पर चुलूस निकाला गया और दानी खेडा के सभी दुकानदारों ने मिलकर एक आक्रोश प्रदर्शन किया जिसमें उन्होंने आस्वश्ट किया कि जल स्रियल अगर इस कानून में संसुदन करके सुपरीम कोर्ट के बनाये हुए इस कानून को फिर से लागू नहीं किया गया तो इस पर बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा और इस आउसर पर स्थानिय दुकानदार उपस्तित रहे जिसमें ब्यापार मंडल के अद्देख्ष्टा मिस्टर सिंग, मोना प्रधान, गोलू सिंग, अनुज, रोहित, अमित, आदी सभी लोगों ने इस पूरे आक्रोष प्रदर्शन में हिस्सा डिया वहीं भानुप्रता प्रधान ने कहा कि अगर सरकार का हमारी मांगे नहीं पूरी करती है तो हम धानी खेडा चोराहे पर आत्मत्या कर लेंगे और हमारे एक के मरजाने से समाज अगर सुधरता है या सुरक्षित रहता है तो निश्चित रूप से यह कदम भी उठाया जाएगा अगर सरकार हमारी मांगे नहीं मान रहा है तो इसके बाद हम जगए जगए धरना प्रदर्शन करेंगे